हलो फ्रेंड्स आज हम इस तरह की रंग भी रंगी चार रंगी गोपाल जी की ड्रेस बनाएगी ये ड्रेस जीरो जीरो एक और दो नमबर के काना जी के आ जाएगी ये ड्रेस मैंने इसका अलग से घेरा बनाया फिर चोली बना के मैंने इसका टैच किया है इस चोली पे मैंने यहां पर एक चिक पिटल लगा दिया है आगे से मैंने सिलाई कर दिया है आप इसे के यहां से खुला भी रख सकते हैं या सील भी सकते हैं बड़ी प्यारी सी ड्रेस है चलो इसी ड्रेस को हम बनाना शुरू करते हैं मैंने 10 नंबर के सलाई में 12 से 16 फंद में डाल लिए अब हम उल्टि सलाई से बनाना शुरू करेंगे सबसे पहले हम दो फंद में उल्टि बना लेंगे बिर वापस से सीधी फंद में चले जाएंगे उन 2 फंदों को वापस से उल्टा ही बनायएंगे वपसे हम तीसरी सलाई में आ गए जो मारी उल्टी है इसमें हम दो फंदे और बढ़ालेंगे हर उल्टी सलाई में हमको दो-दो फंदे बढ़ालेंगे सीधी सलाई भी पूरी उल्टी निकाल दी इसमें हमारे चार फंदे बैंग्नी हो गए अब हम वपस से सलाई को गुमा लेंगे और इसफेन बैंग्नी रंके बनाएंगे हम वापसे मुल्टी सलाई में आ गए अब हमको चार के छे फंदे करने तो चार फंदे को हम बैंगनी रंके बनाएंगे अब हमें पाच्वा फंदा जो दो फंदे बढ़ाने है वह हम पीले रंकी उनसे बनाएंगे अब इस दो फंदे पीले रंकी उनसे बना लेंगे इस तरह हमारे चे फंदे होगे अब तस llay के दो फंदे तो हम aan लेंगे पीळी उनको पीजहिए ले जाएंगे बैंगनी को आगे लाएंगे इन दोनों उनको इससरह से प्रॉस कर लेणा है आगई बैंग्नी फंदें हम बना देंगे outta अब वापस से हम उल्टी सलाही में आगए है यह वापस थे में दो फंदें बड़ाने हैं चैर हमारे बैंग्नि होगे अब चार हमारे पीली हो जायेँ बैंगने उनको इस तरह आगे कर लेंगे अग पीली को इस तरह पीछे ले जाके बना लेंगे जिसे इनके बीच में वापस से क्रॉस बन जाएगा अभी हम वापस से यह दो फंदे बढ़ा लेंगे तो चार हमारे पीली हो जाएंगे वापसे हम सीधी सलाई में आ गए वापसे हम चारो फंदे पीले उल्टे बना लेता है पीली उनको पिछे ले जाएंगे बैंगनी को आगे लाएंगे क्रॉस करते ले वापसे हम उल्टे सलाई में आ गए हम वापसे दो फंदे बढ़ाने चार तो हम बैंगने रंके बना लेंगे फंदे उनको आगे लाएंगे पीली को पीछे ले जाके चार फंदे पीली उनके बना लेंगे अब हम ये दो फंदे बढ़ाएंगे जो हम हरे रंकी उनसे बनाएंगे जमने दो फंदे हरे रंके उन से बना लेए हरे रंके उनको आगे ले आएंगे दो फंदे हरे रंके बना लेंगे हरे रंके उनको पिछे ले जाएंगे पिले रंके उनको आगे लाएंगे क्रॉस करते वे पिले चार फंदे बना लेंगे पिली उनको पिछे ले जाएंगे, बैंगनी को आगे लाएंगे, क्रोस करते हैं, पिली के चार फंदे बना लेंगे वापस से हम उल्टी सलाई में आ गए, उल्टी सलाई में वापस से में दो फंदे बढ़ाने, तब हमारे चार हरे हो जाएंगे चार बैंगली बना लेते हम, उनको आगे लाएंगे, पीली उनको पिछे ले जाते हमें, चार फंदे पीली उनसे बना लेंगे, उनको आगे लेके आएंगे, उनके मुझको इस तरह पिछे ले जाके इनको भी दबाते जाते हैं, अबी दो फंदे पेले के बना लिए, पीली हरी उनके अब दो फंदे हम ओर बढ़ा लगे इस तरह हमारे चार फंदे हरी उनके उनको वपस से सिध्धा करेंगे सलाई को ये इस तरह हमारे बारा फंदे बन गए अब ये हम पहले चार हरे बना लेंगे हरी उनको पिछे ले जाएंगे पिली उनको आगे लाएंगे क्रॉस करते वे पिली उनको पिछे ले जाएंगे बैंगनी उनको आगे लाएंगे क्रॉस करते वे और चार बैंगनी फंदे बना लगे अब वापस से हम उल्टी सलाई में आ गड़े वापस से में दो फंदे बढ़ाने अब हमें दो फंदे लाल रंकी उन से बनाएंगे शुरू के चार फंदे हमने बैंग में रंकी उन से बना लिए उनको आगे लाएंगे बैंग पीली उनको पिछे ले जाएंगे चार फंदे पीली उन से बना लेंगे फिर ये पीली उन को आगे लाएंगे हरी उन को पिछे ले जाएंगे चार फंदे हरी उन से बना लेंगे अब हम ये दो फंदे जो बढ़ाएंगे लाल रंकी उन से बनाएंगे वापस हम सलाई को सीधा करेंगे दो फंदे हम लाल रंग की उन से बना लेंगे. लाल रंग की उनको हम पिछे लेके जाएंगे, हरी उनको आगे लाएंगे, क्रोस करते वे, चारो हरे फंदे बना लेंगे. और ये उनको पिछे ले जाएंगे पिली उनको आगे लाएंगे क्रोस करते वे पिली उनके भी चारो फंदे बना लेंगे पिली उनको पिछे ले जाएंगे बैंग नी रंके उनको आगे लाएंगे चारो फंदे बना लेंगे इस तरह हमारी ये सलाई भी पूरी हो गई वापस से उल्टी सलाई आ गई तो हम वापस से दो फंदे बनाएंगे यह हमारे लाल भी चार फंदे हो जाएंगे चारो बैंग में फंदे बना लिए उनको आगे लाएंगे पीली उनको पिछे ले जाएंगे चारो पीले फंदे बना लेंगे पीली उनको आगे लाएंगे हरी को पिछे ले जाएंगे चारो हरी फंदे बना लेंगे इसी तरह हरी को पिछ आगे लाएंगे और लालो उनसे दो फंदे बना लेंगे बच्चेवी दो दो फंदे भी लाल उन से बना लेंगे, इसुत्रहे हमारे सभी फंदे बन जाते अभी मैं पूरी सलाई में निकाल लेते हैं उन्टे शुरुमे चार लाल बना लेंगे, लाल उनको पीछे ले जाएँगे, हरी का अगे लाएंगे क्रॉस करते हुए चारो हरी फंदे बना लेंगे पिछी हरी उनको ले जाएंगे पीली उनको आगे लाएंगे और चारो पीले फंदे भी बना लेंगे पीली उनको पिछे ले जाएंगे बैंगनी को आगे लाएंगे चारो बैंगनी फंदे भी बना लेंगे इस तरह हमारी ये एक कली पूरी हो जाती है अब हम दूसरी कली बनाएंगे दूसरी कली में हम शुरू में शुरू में वही दो फंदे बनाते हैं फिर वापस से सलाई को गुमा के दो फंदे उल्टे ही बना लेते हैं फिर वापस से हम दो के चार कर लेंगे चारो बैंगनी फ सलाई को उल्टा करेंगे चारो बैंगनी फंदे बना लेंगे अब वापसे हम उल्टा करेंगे चार बैंगनी फंदे बनाएंगे दो फंदे फिर से बढ़ाने तब दो वापसे पीले बना लेंगे वापसे निसीधा करके बना लेंगे इस तरह करके हम यह पूरे गेरे को बना लेंगे पूरा गेरा हमारा तयार हो जाएक इस तरह हमने गेरा पूरा कर लिया है इस गेरे में मैंने 14 कलिया निकाल ली है इस गेरे को इस तरह हम बिचा के देख लेते हैं हमारा गहरा पूरा हो गोलाई में आने पे गहरा पूरा हो जाता है इसमें जिस कलर के उन से फंदे डालते हैं उसी कलर के उन से फंदे घटा देते हैं अब हम इसकी चोली बनाएंगे चोली बनाने के लिए मैंने सबसे पहले सलाई में लाल रंग की उन से सो लफंदे डाल लिए अब इसमें हम एक दो सलाईयां उल्टी-उल्टी निकाल लेंगे पहली सलाई भी उल्टी निकाल लेंगे दूसरे भी उल्टी निकाल लेंगे अब दो से स्लाइड बुल्टी निकार लेंगे अब हमने दोनों सलाइड निकार लेंगे तिसरी सलाइड में हम हरे रंके उन्चे बनाएंगे हरे रंके उन्चे हम शुरू के दो फंदे बनाएंगे हम दो फंदे बनाने के बाद हम इसमें जाली डालेंगे जाली डालने के लिए उनको हम पीछे ले जाते हैं इस फंदे को इस तरह बना लेते हैं जाली बना वापस से हम उनको पीछे ले जाएंगे इस फंदे को एक जाली और बनाएंगे वापसे जाली बन गए अब इस फंदे को गिनते हुए हम एक फंद और बना लेंगे इस तरह हमारे बाजू के दो फंदे होगे वापसे हम पीछे उन लेके जाएंगे एक जाली बनाएंगे वापसे उनको लेके जाएंगे इस फंदे को हम गिनते हुए चार फंदे बनाएंग दूसरी जाली वापस से इसको हम दो फंदे अब ये बाजू के बना लेंगे एक और एक ये दो वापस से उनको पिछे ले जाएंगे ये एक जाली बन गई अब ये दूसरी जाली में आगे के हम ये दो फंदे उल्टे बना लेंगे उल्टी स्लाई हमको पूरी उल्टी निका सीधी सलाई में जाली डाले तो आगे की सलाओी में जाली डालते हैं ता इसलिए स्तर रागे को पीछे राखे से बनावें जिसरे जाली दीखती है यह हमारे हारे रंकियों उन से बना लिए हमने अब हम इसमें पीले रंकियों जोड़ेंगे लाल रंकियों को ऐसे उपर ले जाएंगे जिसे साथ में दोनों उन चलती रहे यह हम पीले रंकियों से शुरू के फंदे बनाएंगे एक दो और यह तीर जाली के उपर हम जाली डाल लेंगे इस तरह ले जाएंगे इस्तर उल्ट उल्टी स्लाई बनाने में जाली में हमें बीच के फंदा बीच के फंदे की जो एक फली से बनती है जो कम दिखाई देती अब ही वापस हुआ पैसरा लेंगे जाली आगे वापस हम जाली बना लेंगे वापसे मारी जाली आगी वापसे उन पीछे ले जाके हम दोनों जाली बना लेंगे वापसे हम जाली को बना लेंगे उल्टिसलायम पूरी उल्टिनी काल लेंगे वा जल्टिसलाय पींगे अबस्तिन झाली Olो main वापसे लेक हम जाली वानगे अब हमारी चोथे कलर क्यों भी लगा लगे अब दो जालियां तो पूरी हो गई है एक हमने हरी में डाल ली थी दूसरी पीली में डाल ली ती अब तीसरी हम इससे डाल लेंगे इससे हम चार जालियां पूरी कर लेंगे झाल झाल जाली के उपर हम आपसे जाली डाल लेंगे आपसे जाली के उपर हम जाली डाल लेंगे आपसे जाली के उपर जाली डाल लेंगे अब हमारी पूरी शलाई उल्टी निकाल लेगे पूरी शलाई उल्टी निकाल लेगे तीसी जाली हो जाएगे पूरहिए बाजु को गटा देंगे जो देजाने इसे हमारे छूरू के 6 फंदे हो गए, अब हम लाल रंकियों से बनाएंगे, पहला फंद्दा, ये दूसरा, तीसरा, चोत्ता, पांचवा, ये 6 फंद्द्द्ध हो गए, अभी यह एक फंद्द्ध है, इसे हम इसी में बना लेंगे, इसके बाद हमारे बाजू में बसते हैं दस फंदे और अब हम एक फली का ले लेंगे इस तरह हम ग्यारा फंदे घटा देंगे यहां से एक के दो फंदे बनाएंगे और इसको हम इस तरह एक दूसरे के उपर इसको इसके उपर से इस तरह ले जाके फंदियों को मिस्ते घटा लेंगे यह मारे नो फंदे यह जाली का फंदा भी यह फाली का भी ले लेंगे यह दस फंदे अब एक फंदा और ले लेंगे इसे हमारे ग्यारा फंदे हम बाजु के घटा देंगे अब हम यह पीछे का इस सब ना लेते हैं दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा फंदी होगे हमारे अब यह साथ फंदी तो हम उसके आगे के रख लेंगे और ग्यारा फंदी हम के रख लेंगे ग्यारा फंदी हम बाजू के रख लेंगे ग्यारा, अभी हमारे पूरे हो गए हैं पिछे के फंदी हमने बना लिए तीन, तीन, छे, तीन, नो, बारा फंदी पिछे के बना लिए अब हम बाजू, दूसरी बाजू उटा देंगे पहला फंद उसी तरह हम बनाएंगे, दूसरा बनाएंगे, इसको इसके उपर से उतार देंगे. दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो, अब हमारे आगे के साथ फंदे बना लेंगे, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, अब हमने ये दूसरी बाजू भी गटा दिये. इसमें कईर रंकियून लगने से हमें मालूम नहीं पड़ता तो हम फंदों को गिनके गटा लेते हैं. आगे के फंदे हमने साथ फंदे लिए, बीच के फंदे हमने बारा फंदे लिए और बाजू में हमने 11-11 फंदे गटा हैं. इस तरह हमारे ये पूरी होगी. हमको अगर बाजू पूरी बनानी हैं, तो मैंने अपने पिछले वीडियो में बाजू पूरी बनाना बता आया, उसमें हम इन फंदों को पिणवी डाल लेते हैं और फिर बाद में लंबाई के हिसाब से हम उसे बना लेते हैं. अब हम इस सिलाई को पूरा एक साथ बना लेंगे जिससे ये बाजू आपस में यहां से सारा तीनों इससे आपस में जूड़ जाएंगे यह पिर हम थोड़ा सा उनको थोड़ा खीच के बना लेते हैं जिससे इसे डी लेना पड़ अब हम यह हमारे तीनों इससे आपस में जूड़ गए अब हम इसकी एक हरी एक पीली और एक बैंगनी सलाई निकाल लेते हैं फिर हम इसकी लंबाई देख लेंगे हमको कम लगेगी था हो दो सलाई हो निकाल लेंगे नहीं तो हम उसी पे हम फंदे गटा देंगे अब हम बना लेते हरी रंग की उनसे अब हमारी ये चोली पूरी हो गई है हमने इसमें बाजू गटाने के बाद एक लाल रंकी, हरे, पीली और बैंगनी लाल रंकी में था हमने बाजू गटाई थी इसके बाद हमने हरी, पीली, बैंगनी और एक लाल रंकी एक सले योड निकाल के मैंने सारे फंदे घटा दियें इस्तरे हमारी ये चोली पूरी हुग गई है अब हम इस चोली को गेरे से अटेच कर देंगे इस्तरे हम गेरे को इसको पकड़ेंगे और इस्तरे हम इसको पूरी को सील देंगे बम ने इस चोली को तुमारे घेरे से पूरी सिलाई कर दी इस तरह में तुम यह हमारी इस तरह पोशाक त्यार हो गई है इनिस्सों को हम सुई दागे से अंदर दबा देंगे और यहां पर हम एक चिट बिटन लगा लेते अब हम इस घेरे को चाहें तो सिल भी सकते हैं या खुला भी रख सकते हैं यह हमारी उपपर हो जाता है कि हमको किस तरह रखना है यह हमारी पूरी पोशाक तैयार हो गई है अगर अब आपको मेरी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तैंक यू पर वचिए मैं वीडियो